तो identify the vector quantity among the following, इसमें से कौन सा vector quantity है, ठीक है, तो इसमें से vector quantity अभी यार मलब रटने वाला सवाल है, आपको याद होना चाहिए, वैसे यार देखो, जब कोई पढ़ाई करता है, तो इनके साथ हम deal करते करते हैं, इनको हम समझ जाते हैं, energy scalar है, distance scalar है, heat scalar है, तो angular momentum vector होगा, झाल